Hello friends, welcome to my YouTube channel best electric platform. Friends, आज के इस वीडियो लेक्चर में हम जानेंगे कि हम अपने घर में कितने VA rating का inverter लगाएं या VA rating क्या होती है, सब कुछ आज हम इस वीडियो में आपको क्लियर कर देंगे फ्रेंड्स, बहुत ही आसान तरीके से। चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि inverter या rectifier क्या होते हैं। बस आपको दो चीज़ें आसानी से समझ में आ जाएंगी। जैसे inverter को हम क्या बोलते हैं फ्रेंड्स, ये इसका मेन काम होता है हमारा डीसी करंट को एसी करंट में बदलना, यानी कि डीसी को एसी में चेंज करना। ये किसका काम हो गया friends, inverter. Friends DC current हमारी और एसी करंट इस टाइप से हम शो करते हैं। डीसी मतलब डायरेक्ट आपको, और एसी आपकी अल्टरनेटिंग करंट के रूप में चलती है। एक बार वो पॉजिटिव होगी और एक बार नेगेटिव होती है फ्रेंड्स। ओके फ्रेंड्स, आपके हमारे जो घरों में आजकल आती है वो एसी आती है। डीसी करंट हमें जो battery से प्राप्त होती है वो हमें डीसी प्राप्त होती है। ठीक है फ्रेंड्स। नेक्स्ट अगर हम बात करें rectifier क्या होता है, rectifier का काम फ्रेंड्स होता है हमारा एसी को डीसी में बदलना, यानी कि ऊपर क्या था डीसी को एसी में और यहाँ पर एसी को डीसी में। rectifier का काम फ्रेंड्स समझ में आया आपको। यानी कि अब हमारा जो घरों में inverter आता है उसका काम क्या होगा उसको हम जान लेते हैं। जैसे फ्रेंड्स हमें मान लीजिए inverter हमारा है, inverter से हम लाइट अगर हमारी आ रही है तो लाइट हमारे घरों में आती है एसी, तो एसी से हम क्या करेंगे inverter में भेजेंगे। बट हमारी battery को क्या जरूरत पड़ती है हमेशा फ्रेंड्स, डीसी। battery में हमारे डीसी चाहिएगी और हमारे घरों में कौन सी आती है फ्रेंड्स, एसी करंट। बट हमारे जितने भी इक्विपमेंट हमारे घरों में लगे हुए हैं, फैन, बल्ब, ट्यूबलाइट जितने भी होते हैं सब किस पर वर्क करते हैं फ्रेंड्स, हमारे एसी पर। अब battery को चार्ज करने के लिए हमें चाहिए डीसी, तो उस केस में हमारी जब लाइट हमारी भाग जाती है, लाइट आ रही होती है घरों में, तो हमारा inverter battery को चार्ज करता है। तो inverter का काम क्या होता है उस टाइम फ्रेंड्स, एसी को डीसी में चेंज करके battery क्या कर देगा, चार्ज करेगा ये वाला। बट अगर लाइट हमारी नहीं होती है उस कंडीशन में डीसी battery हमारी डीसी करंट लेके कर inverter करेगा उसको एसी में चेंज और हमारी किसको दे देगा, लाइट, फैन, बल्ब जो भी हमारे घर में लगे हुए हैं। उस केस में आपका इस inverter की वर्किंग हो जाएगी डीसी टू एसी, और जब चार्जिंग करता है तब होती है हमारी एसी टू डीसी। यानी कि फ्रेंड्स हमारा ये घर में inverter लगा होता है, ये हमारा inverter प्लस rectifier दोनों का काम करता है। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट अब हम बात करेंगे कि क्या हम अपने घरों में कितने VA rating के inverter लगाएं। मैं एक सिंपल लेआउट आपको घर में दिखा देता हूँ। मैंने उसको इन्वर्ट, वैसे घरों में बहुत कुछ होता है हमारे, फ्रिज, कूलर वूलर बहुत सारे होते हैं। मैंने क्या किया आपको फ्रेंड्स, केवल सीलिंग फैन, ट्यूबलाइट, बल्ब और एग्जॉस्ट फैन जो ज़्यादा एक रिक्वायरमेंट हमारी, मैंने वही आपको क्या करा है inverter से कनेक्ट करेंगे हम। और एक हम टीवी वगैरह मान लेते हैं फ्रेंड्स। ये मैंने इक्विपमेंट ले लिए, LED bulb, tubelight, LED bulb, ceiling fan, एक टीवी ले रखी है और एग्जॉस्ट फैन। ज़्यादातर हम घरों में यही इक्विपमेंट है जो हम inverter से यूज करते हैं।
जैसे कि फ्रेंड मैं ट्यूबलाइट की वाटेज की बात करूं तो एक ट्यूबलाइट की वाट मैं मान लेता हूं 20 वाट की है, बल्ब 10 वाट का है, सीलिंग फैन 60, एक टीवी हमारी 100 वाट और एग्जॉस्ट फैन 40 वाट का होता है। अब मैं इनकी क्वांटिटी मान लेता हूं फ्रेंड्स, आपके घरों में जितनी भी क्वांटिटी है, मान लो आपके घर में लगी हुई है ट्यूबलाइट 5 है तो आप 5 मान के चलना, मैंने एक एग्जैक्ट अपने हिसाब से मान रखा है 7। ओके फ्रेंड्स, आप अपने घर के अकॉर्डिंग आप चेंज कर सकते हैं क्वांटिटीज़ को। ओके फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पर जो मैंने माना है वो मैंने ले लिया, एक टीवी ले रखे हैं, 2 एग्जॉस्ट फैन, 7 ट्यूबलाइट, 8 बल्ब, 5 फैन। ओके, अब टोटल वाटेज के लिए मैं क्या करूँगा, एक की वाटेज हमारी 20 है तो 7 की कितनी हो जाएगी 140, यानी इन दोनों की क्या कर सकता हूँ मैं मल्टीप्लाई करके मैं यहाँ पे आपको सिंपली लिख देता हूँ। अब VA rating कैसे निकालेंगे फ्रेंड्स, हमारे VA rating निकालने के लिए एक फॉर्मूला होता है, जैसा कि मैं आपको एक बार बता देता हूँ फ्रेंड्स। पावर जो हमारी इलेक्ट्रिकल पावर होती है उसका फॉर्मूला होता है V I cos phi. V हमारे यहाँ पर वोल्टेज है, आई यहाँ पर करंट होती है और कॉस फाई यहाँ पर होता है पावर फैक्टर। अब हमें क्या निकालना है, उसकी VA rating. VA मतलब ये बी और आई की मल्टीप्लिकेशन निकालना है। तो VA rating निकालने के लिए मैं क्या करता हूँ सिंपली फ्रेंड, इस बी आई को मैं क्या कर सकता हूँ, कॉस फाई से क्या कर दूँ, डिवाइड कर दूँ अगर, तो मैं कॉस फाई से कॉस फाई कैंसिल आउट हो जाएगा, मेरा क्या बचेगा only V I. V I का मतलब वोल्ट और करंट, यानी वोल्टेज, वोल्टेज का मात्रक होता है हमारे फ्रेंड्स वोल्ट, और करंट का होता है एम्पियर। ओके, इसीलिए हम इसकी रेटिंग क्या बोलते हैं, VA. समझ में आया फ्रेंड्स, VA कहाँ से निकल के आया, यानी कि जो हमारी पावर है उसको अगर मैं कॉस फाई से यानी पावर फैक्टर से मल्टीप्लाई कर दूं तो हमारा क्या निकल के आ जाएगा, VA rating. Cos phi generally हम 0.8 या 0.9 मान लेते हैं, मैं यहाँ पर स्टैंडर्ड में आपको 0.8 से मान के चलता हूँ। अब टोटल वाटेज मैंने यहाँ पे काउंट कर ली, उसके बाद 0.8 से अगर मैं 140 को डिवाइड करूँगा तो हमारा कितना आएगा 175। ऐसी सभी को मैं डिवाइड कर दूंगा फ्रेंड्स, तो आप ये निकाल सकते हैं। ओके, यानी 0.8 से मैं वाटेज को क्या कर रहा हूँ, डिवाइड कर रहा हूँ, या मैं टोटल को भी कर सकता हूँ, मैंने अलग अलग करके भी दिखा दिया है। टोटल को करेंगे तो हमारा क्या आ जाएगा, VA rating 875। ओके फ्रेंड्स, हमारे पूरे घर की हमें अगर निकाल दिया, हमें टोटल वाटेज हम अगर पता है कि हमारे घरों में टोटल वाट कितना है, तो हम कितने निकाल सकते हैं, आराम से उसकी VA rating निकाल सकते हैं। अब मैं सिंप्लीफिकेशन यानी कि थोड़ा बहुत मान लो भविष्य में एक दो फैन या बल्ब हमने बढ़ा दिए, इसलिए मैं थोड़ा सा इसको इंक्रीमेंट करके लिख लेता हूँ। इसकी VA rating अगर हम इतने लोड है हमारे घर में तो Inverter हमें कितने का लेना चाहिए, 900 VA का, यानी कि 900 वोल्ट एम्पियर का। ओके फ्रेंड्स, इसमें क्या है, आप ज़्यादा मैं सेफ्टी फैक्टर इसलिए नहीं ले रहा क्योंकि ज़रूरी नहीं कि हमारे एक समय पर अगर हमने पाँच फैन ले रखे हैं तो पाँच की पाँचों चल रहे होंगे, कभी एक ना एक बंद भी होगा, कभी पाँच भी चल सकते हैं, कभी चार, कभी तीन, ऐसे भी चल सकता है। कोई भी लोड हमारा फिक्स नहीं है। हमने क्या करा है, इस मैक्सिमम लोड को कैलकुलेट करके चल रहे हैं फ्रेंड्स। ओके, इससे ज़्यादा आपको अगर इतना लोड है तो इतना आपका सफिशिएंट रहेगा, अगर आपका लोड ज़्यादा है तो आप ज़्यादा निकाल सकते हैं फ्रेंड्स। ओके, कुछ मैं आपको स्टैंडर्ड वोल्टेज रेटिंग के साथ कितने पावर के आपको लगाने चाहिए inverter मैं आपको बता देता हूँ। अगर आपकी VA rating 600 आ रही है, यानी कि आपके घर में 440 वाट निकल कर आ रहा है, तो आपको 600 तक का inverter लगा लेना है। ये मैक्सिमम मैंने वाटेज बता रखे हैं। ओके, कितने वोल्टेज के होते हैं battery हमारी कितनी, यानी कि अगर एक battery लगा रहे हैं तो हमारी 12 वोल्ट की होगी। अगर मैं 24 वोल्ट की बात कर रहा हूँ तो इसका मतलब हमने दो battery उसको सीरीज में लगा दिया है। अगर 36 है तो तीन battery को सीरीज में लगा दिया। ओके फ्रेंड, ये स्टैंडर्ड VA rating मैंने inverter की लिख रखी है। ऐसा अगर आपके घर का लोड 560 है तो आप 700 तक 700 VA का inverter यूज़ करेंगे, 640 है तो 800 का। ओके, आप यहाँ से चार्ट ही देख सकते हैं आराम से। एक मैंने मैक्सिमम चार्जिंग करंट, इसको आप देख लेना, मगर इसको आपकी इतनी ज़रूरत नहीं है, बट आपको ये ज़रूर देखना है इनपुट वोल्टेज। अगर आपके एरिया में 140 से 280 के बीच वोल्टेज रहती है तो आपके लिए सही रहेगा। अगर ज़्यादा अप डाउन रहती है तो आपको स्टेबलाइजर भी लगाना पड़ेगा साथ में। तो स्टेबलाइजर के लिए फ्रेंड्स आपके लिए मैंने एक वीडियो चैनल पर डाल रखी है, अगर कितने VA के स्टेबलाइजर लगाना है तो आप वहाँ से वीडियो देख सकते हैं। चलिए फ्रेंड्स, अब मैं मैं बात करता हूँ आपको, हम पूछते हैं अगर दुकानदार से कि हमें इतने VA का inverter चाहिए, तो वो आपसे एक क्वेश्चन और भी कर लेगा कि Sine wave में दूँ या स्क्वायर वेव का। तो आपको फ्रेंड्स सिंपली Sine wave और स्क्वायर वेव के बारे में थोड़ा सा मैं बता देता हूँ। जैसे कि स्क्वायर वेव आपकी ये वाली होती है, inverter के अंदर ये हमारा होता है। Sine wave आपकी ये, और एक होती है मॉडिफाई Sine wave. ज़्यादातर हमारे इस टाइप में आते हैं ये दो, यानी स्क्वायर वेव भी मिल रहे हैं। स्क्वायर वेव क्या है, थोड़े से Sine wave की अपेक्षा सस्ते होते हैं, बट आपको बोल के ले लेना है कि Sine wave हमें inverter चाहिए। Sine wave की थोड़ा सा क्या है, इससे अगर हम किसी फैन को चलाते हैं तो उसमें आपने देखा है एक्स्ट्रा साउंड कम आएंगे। लाइट भागने पर फ्रेंड्स फैन की आवाज़ चेंज हो जाती है inverter की, वो इसी कारण से होती है। इसलिए आपको ज़्यादातर प्रेफर करना है sine wave inverter. Okay friends, I hope video अच्छी लगी होगी। फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में इतना ही। फ्रेंड्स अगर वीडियो अच्छी लगी है तो आप वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। Thank you friend.